वट्सअप के लिए अब इससे अच्छी वीडियो नहीं हो सकती है तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपना खुद का वट्सअप स्टीकर कैसे बना सकते हैं तो शाल ये वीडियो सुरू करते हैं तो मेरा नाम हेरे विशेंकर पाठक और आप देखरें माई प्रेमरी शेयर लूशे हैं बहुत ही सिंपल है आप बहुत ही असानी से अपना खुद का वट्सअप स्टीकर बना सकते हैं तो इसके लिए आपको दो आप्लिकेशन डाउनलोड करना होगा पहला आप्लिकेशन है बैक्ग्राउंड इरेजर दूसरा आप्लिकेशन है परसनल स्टीकर आपको मैं विडियो के अंत में बता दूँगा कि इन दोनों आप्लिकेशन को किस तरह से डाउनलोड करना है उससे पहले मैं आपको बता लेता हूँ कि आपको किस तरह से अपना WhatsApp sticker बनाना है तो देखी यहाँ पर मेरा application है background eraser मैं इसको open कर लेता हूँ देखी सबसे पहले तो आपको PNG photo बनाना होगा चली मैं आपको दिखा द रहा हूँ तो यहाँ देखी लिखा हूँ है load photo इस पर click करके आपको अपना photo select करना है जिसको आप WhatsApp sticker में लगाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको load a photo पर click करना है click करने के बाद यहाँ से आपको अपनी gallery में जाना है और gallery में जाकरके अपना photo select करना है जिस photo को आप WhatsApp sticker में add करना चाहते हैं तो ये मेरा photo है, मैंने इसको यहाँ पर select कर लिया है अब दिखिए, यहाँ से इस photo का background आपको हटाना है तभी जाकर कि वह photo png file में बनेगी तो दिखिए, सबसे पहले तो crop कर लेते हैं आपको जितना बड़ा छोटा रखना है, उतना crop कर लिजेगा मैंने इस photo को crop कर लिया है, ठीक है इतना रखना चाहता हूँ, अब आपको क्या करना है इसका background हटाना है, तो देखिए, automatic पर click किजी यहाँ लिखा हुआ है auto, इस पर click किजी यहाँ पर side में रखी इसको, और यह जो similar है similar color है, देखिए, इसको full कर दीजे, ठीक है अब आपको क्या करना है, इसको ले जाना है, बीच में और जो आपका background है, उस पर लाग करके इसको छोड़ दीजेगा मैं यहाँ पर लाग करके छोड़ दिया और मेरा पूरा background एक ही बार में हट गया मैं आपको एक छोटा सा trick दे दे रहा हूँ अगर आप अपने photo को whatsapp sticker में लगाना चाहते हैं तो आप अपना photo उस जगह पर खीचिएगा जहां का background बिल्कुल plane हो, ठीक है अब यहाँ पर मैंने अपने photo का background एरेज कर लिया है उपर लिखा हुआ है save, इस पर मैं क्लिक करता हूँ क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिखे लिखा हुआ हैगा finish इस पर मैं क्लिक करूँगा, तो यह photo Mary gallery में save हो जाएगा तो अब background eraser application का काम खतम हो चुका है अब हमें जाना है personal sticker application में तो यहाँ पर मैं personal sticker application को open कर लेता हूँ open करने के बाद यहाँ पर दिखे बहुत सारे photo दिखाए देंगे आपके phone में जितने भी png photo होंगे, सब के सब दिखाए देंगे आप इनको अगर add करना चाहते हैं तो add कर सकते हैं लेकिन देखिए जो हमने photo बनाया था ओ गया है eraser folder में तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है eraser आपके phone में अगर eraser folder यहाँ पर नहीं मिलता है तो नीचे जा करके ढूंड लीजेगा मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पर click करते हैं रेजर पर अब देखिए जो photo हमने बनाया था ओ नीचे है यह देखिए यह नीचे दो photo है इसी को मैंने बनाया था तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर जितने भी photo है उनको WhatsApp sticker में add कर दिना है कैसे करना है यहाँ पर लिखा हुआ है add to WhatsApp इस पर click किजएगा और यहाँ पर मेरे पास दो WhatsApp है एक business WhatsApp है और एक मेरा personal WhatsApp है तो आपको जिस WhatsApp में add करना है उसको select किएगा just once किजएगा और थोड़ा देर तक यहाँ पर loading होगी आपका WhatsApp sticker add हो जाएगा तो यह द निखाद रहा हूँ तो यहाँ पर मैं अपना WhatsApp open करता हूं और यहाँ पर click करता हूं emoji पर और यह रहाँ नीचे 3rd number पर आता है आपका WhatsApp sticker और यह रहाँ मेरा नया folder जहां पर मैंने सभी अपने फोटो को add किया है यह देखी है और यह रहा इसको मैंने send कर दिया इसको ही मैंने करते हैं कि आपको किस तरह से WhatsApp sticker और background eraser application को download करना है अच्छा लग रहा है वीडियो को like करते चलिए और अपने दोस्तों को Facebook WhatsApp पर भी share कर दीजेगा तो फटाफट वीडियो को like कर लिजे यहां पर आपको जाना है Play Store में और Play Store में जाने की बाद यहां पर आपको सर्च करना है background eraser ठीक है background eraser और यह रहा application इसी को आप download किजेगा किसी और application को मट download किजेगा इसका icon नाम company का नाम अच्छे से देख लिजिए ठीक है अब आपको एक और application download करना है जिसका नाम है personal sticker तो यहां पर मैं search कर लेता हूं यह रहा application इसका आप पूरा नाम देख लिजिए इसका icon देख लिजिए और company का नाम देख लिजिए इसी application को आपको download करना है तो इस तरह से आप बहुत ही असानी से अपना खुद का WhatsApp sticker बना करके अपने WhatsApp में add कर सकते हैं और अपने दोस्तों को भेज सकते हैं अगर आपको और ज्यादा stylish WhatsApp sticker बनाना है तो मुझे comment करके बताईगा मैं आपको और ज्यादा stylish WhatsApp sticker बनाना सिखा दूँगा तो यह थी एक छोटी सी वीडियो उमीद करता हूँ पसंद आई होगी तो आप इस वीडियो को like कर दीजेगा अपने दोस्तों को Facebook कलर में लिखा होगा सबस्क्राइब उस पर क्लिक करके आप मारे चैनल को सबस्क्राइब कर लिजे और नॉटिफीकेशन विलकॉण का नाम बत भुलिएगा सो थैंक्स पर वोचिंग बाबाई टेक केर